हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से नए वीडियो पे स्वागत है। सो गाइस, अगर आप Tv repairing काम सीखते हैं या सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे जो देख रहे हैं, यहाँ पे yoke coil रखा हुआ है और ये CRT tv में यूज होता है। तो इसको कैसे यूज करते हैं, इसको कैसे चेक करते हैं, कैसे ठीक होता है या नहीं होता है, मल्टीमीटर से कैसे चेक कर सकते हैं और इसमें वर्टिकल कौन सा कॉयल होता है, horizontal कौन सा कॉयल होता है, सब कुछ आपको यहाँ पे डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत कुछ यहाँ से सीखने को आपको मिलेगा। तो यहाँ पर जो वायर आप देख रहे हैं, यहाँ पे चार वायर लगा होता है, दो वर्टिकल के लिए, दो horizontal के लिए। तो यहाँ पे horizontal में रेड और हरा यूज होता है और एक है येलो और ब्लू यूज होता है। यहाँ पे ब्लू नहीं है, दूसरा वायर यहाँ पे यूज किया गया है कलर। तो ये हमारा वर्टिकल के लिए होता है। यहाँ पे देख रहे हैं अंदर में आपका मतलब भीतर की तरह दो कॉयल का एक सेट होता है जो कि हमारा horizontal के लिए काम करता है, और बाहर में दो कॉयल का सेट होता है सेम वैसा ही जो हमारा वर्टिकल के लिए काम करता है। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल मालूम चल गया, आप ऐसे पहचान सकते हैं बिना मल्टीमीटर के कि अंदर का कॉयल है वो मेरा horizontal है, बाहर का कॉयल है वो मेरा वर्टिकल है। सेम वैसा ही चार यहाँ पे कॉयल है, सेम सभी में वैसा ही फंडा है। कोई भी CRT tv का yoke coil है उसका अंदर वाला कॉयल हमारा horizontal होता है और बाहर वाला कॉयल वर्टिकल होता है। तो यहाँ पर मैं इन एक कॉयल को ले ले रहा हूँ और यहाँ पे सभी कुछ आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आपको मैं मल्टीमीटर से चेक भी करके बताऊँगा। तो यहाँ पे पाँच पॉइंट बना होगा, यहाँ पे देख सकते हैं। एक जो पॉइंट है मेरा यहाँ पे वर्टिकल का दोनों सीरीज किया गया है, मतलब वर्टिकल में जो हमारा दो कॉयल लगा है सेट, उसको सीरीज कर दिया गया है। यहाँ पे चार पॉइंट है जो हमें यहाँ पे काम में आने वाला है। तो जो हमारा यहाँ पे वर्टिकल वाला जो कॉयल आपको दिखाई दे रहा है, ये हमारा बाहर वाला है। तो इसको मल्टीमीटर से कैसे चेक करेंगे, ये भी चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या आता है और कैसे उसको ठीक कर सकते हैं। जब भी हमारा vertical line आए तो हमारा horizontal सेक्शन का प्रॉब्लम होता है, यानी हमारा वर्टिकल ठीक होता है। तो हमारा वर्टिकल में छेड़छाड़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम horizontal में देखेंगे। अगर हमारा वर्टिकल आता है लाइन, तो अगर मेरा horizontal आता है तो हमारा वर्टिकल सेक्शन में प्रॉब्लम होता है, यानी horizontal हमारा सही है। तो वर्टिकल हमें देखना होता है। वर्टिकल हमारा यहाँ पे कॉयल में भी प्रॉब्लम हो सकता है, कॉयल भी कटा हो सकता है, वायर आप चेक कर सकते हैं, ये सब कुछ सही पाया जाता है। तो फिर आपका वर्टिकल आईसी में प्रॉब्लम होता है, वर्टिकल आईसी चेक कीजिए, वहाँ पे सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है उसको चेक कीजिए। तो ज़्यादातर हमें horizontal line ही देखने को मिलता है, ज़्यादातर प्रॉब्लम यही देखने को मिलता है कि horizontal line आता है और उसमें वर्टिकल का फॉल्ट होता है। तो वर्टिकल में हम यहाँ पे